हालो फ्रेंट्स आपका मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ बदाम मिल्क सेख की रेस्पी तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं बदाम सेख बनाने के लिए मैंने 20-25 बदाम ले लिया है उसको भिगो के उसका चिलका निकाल लिया है बदाम को एक मिक्सी के जार में डाल देंगे थोड़ा सा दूट डालके उसको पीस लेंगे अभी यह महीन नहीं हुआ है इसमें थोड़ा सा चिनी डाल देंगे तो मैंने तीन चमश चिनी डाल दी है और उसका महीन पेस्ट बना लेंगे तो मैंने पेस्ट बना लिया है मैंने दो कलास दूध कैस पे गरम होने के लिए रख दिया है अब इसमें उबाल आ गई है तो मैं इसमें दो चमश चिनी डाल दूँगी मैंने और चिनी बदाम को पीशते वक्त डाली तो मै इसमें दो ही चमश डालूँगी आप मैने दो चममख कस्टर पौडर ले लिया है और उसमें ठन्दा दूट डालके उसका गोल बना लूँगी तो मैं ने गोल बना लिया है अब इसको दूध में डाल देंगे दूध में डालने में बार इसको लगतार चलाते रहेंगे जब तक Aliya चाती इसमें अगई है अब मैं इसमें पिसे हुए बदाम डाल दूंगी है कि मैंने बदाम डाल दिया है अब इसको एक उबाल आने देंगे उसके बाल दस मिल्ट तक इसको धीमी आज में पका लेंगे तो यह पक गया है मैंने गैस बंद कर दिया है और इसको ठंडा होने के लिए रख दूंगी जब यह एकदम ठंडा हो जाए तभी इसको फ्रिज में रखना है तो यह अच्छे से ठंडा हो गया है अब मैं इसको आधा एक बरतन में निकाल लूंगी इससे मैं मिल्क सेख इसको निकालने के बाद दोनों को फ्रीजर में रख देंगे जमने के लिए तो यह अच्छे से जम गए हैं अब मैं इसको निकाल के एक मिक्सी के जार में डाल के ग्राइन कर लूँगी तो मैंने इसको एक मिक्सी के जार में डाल दिया है इसमें आइस क्यूप डालने की जुरुत नहीं पड़ेगी और इसमें थोड़ा सा दूप डाल देंगे और इसको ग्राइन कर लेंगे तो मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है अब मैं इसको एक ग्लास में निकाल लूँगी ग्लास में निकालने के बाद इसमें मैंने जो डबे में आइसक्रीम जमाई थी उसमें से आइसक्रीम निकाल लेंगे आइस्क्रीम निकालने के लिए मैंने आइस्क्रीम के मोल क्या जो ढखकन होता है उसी से मैंने यह आइस्क्रीम निकाल ली है और इसमें से बड़ी आसानी से अच्छी तरीके से आइस्क्रीम निकल जा रही है तो मैंने इसी से आइस क्रीम निकाल ली है और इसमें थोड़ा सा रूह अबजा डाल देंगे तो यह टेस्टी सा आइस क्रीम बदाम मिल्क से बनके त्यार हो गया है अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करें स्वेर करें